Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे क्लास थर्ड की English workbook unit 8 my silly sister. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए bell icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। और अगर आपने अभी तक my silly sister चैप्टर नहीं पढ़ा है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां से निकाल के भी इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं, Workbook बनाते हैं। आप भी अपना Workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, find and write the meanings of the given words from the box below. अब देखिए इसमें आपको फाइंड करना है और मीनिंग लिखना है नीचे, ठीक है। नीचे जो बॉक्स में दिया गया है उससे आपको मीनिंग फाइंड करके लिखना है। तो इस साइड में देखिए वर्ड्स है, इधर मीनिंग है। सिली, सिली का क्या हो जाएगा, तो देखिए पुलिस हो जाएगा। तो यहाँ पे बॉक्स में दिया गया है पुलिस, तो हम बॉक्स से फाइंड करके लिखेंगे, ठीक है। सिली मीन्स भी होता है, अ, मूर्ख या पागल, अब पुलिस मीन्स में मूर्ख। उसके बाद देखिए चाइल्डिश, चाइल्डिश मीन्स क्या हो गया, इसका मीनिंग कि बिहेविंग लाइक ए चाइल्ड, यानी कि, अ, बच्चों की तरह बर्ताव करना। उसके बाद है पेबल्स, पेबल्स मीन्स देखिए राउंडेड स्टोन्स, यानी कि, अ, पत्थर जो होता है ना, गोल गोल जो पत्थर होता है राउंड राउंड सा, उसे कहेंगे। उसके बाद है स्कॉल्ड, तो to speak angrily to somebody. तो देखिए क्या होता है, स्कॉल्ड मीन्स होता है डांटना, क्या किसी को जो है ना बहुत गुस्से से किसी को डांटना, बोलना, गुस्से से बातें करना, तो ये होता है स्कॉल्ड। इसके बाद है एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट मीन्स हुआ state of the being excited. तो क्या हुआ कि मत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होना, यानी कि बहुत ज़्यादा उत्साहित होना, तो उसे एक्साइटमेंट कहेंगे। इंसिस्ट, इंसिस्ट का हो जाएगा आर्ग्यू विथ फोर्स, यानी कि गुस्से से बहस करना, ठीक है। तो इस तरह से ये सारे को आप याद कर लेंगे। उसके बाद है मेक सेंटेंसेस, सिली का, तो क्या होगा, he is really silly. Real तो क्या हो जाएगा, this is real tiger. Learn, let learn a poem. इसके बाद है लाफ्स, तो ही लाफ्स एट अदर्स। इसके बाद स्कॉल्ड, तो दे स्कॉल्ड हिम, ठीक है। तो इस तरह से बनाएंगे इसे। उसके बाद है read the given passage and answer the following questions. अब देखिए इसे पढ़ना है, उसके बाद क्वेश्चन का आंसर देना है। She does not know the difference Between the light in the streets and the bright stars. तो देखिए वो नहीं जानती कि डिफरेंस यानी कि स्ट्रीट्स लाइट जो होते हैं, गली में जो लाइट्स जलते हैं और ब्राइट स्टार जो स्टार्स के लाइट होते हैं, उन दोनों में डिफरेंस नहीं पता चलता है उसे। When we when we play with pebbles she thinks they are real food. और जब वो जब हम लोग पेबल्स के साथ खेलते हैं तो वो उसे रियल फूड समझने लगती है। She even try tries to put them into her mouth और वो ट्राई करती है वो अपने मुंह में लेने का। ठीक है, अब देखिए इसमें क्वेश्चन है कि whom does she refer to. अब सी किसके लिए रेफर किया गया है? तो she refers to child sister. तो देखिए वो क्या सिस्टर के लिए रेफ़र किया किया गया है, जो चाइल्ड सिस्टर जो रहती है उसके लिए रेफ़र किया गया है। What does she not know, तो वो क्या नहीं जानती? तो she does not know the difference between the light in the streets and the bright stars. तो देखिए वो नहीं जानती जो स्ट्रीट्स लाइट होते हैं और स्टार्स लाइट्स होते हैं, तो उन दोनों के बीच वो डिफरेंस नहीं जानती। उसके बाद है कि what does she think on seeing pebbles. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि वो पेबल्स देख के क्या करती है। तो लिखेंगे कि she thinks they are real food. तो वो सोचती है कि ये रियल फूड है। What does what does she try to do, तो वो क्या करने की कोशिश करती है? तो she tries to put them into her mouth, तो वो अब उसे अपने मुंह में लेने की कोशिश करती है। अब देखिए सेकेंड पैसेज है कि sometimes I hold a class with the donkeys that our washerman brings to carry away the dirty clothes. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि कभी-कभी मैं उसका क्लास लेता हूँ कि किस तरह से वॉशरमैन डंकी के साथ आता है और जो डर्टी क्लॉथ्स है वो अपने साथ ले जाता है उस पर कैरी करके। I warn her that I am the school master and that she better not make any noise. और मैं उसे समझाता हूँ कि मैं स्कूल मास्टर हूँ और तुम्हें नॉइज़ नहीं करना चाहिए, हल्ला नहीं करना चाहिए। Only then she keeps quiet, और तभी वो शांत रहती है। ठीक है, अब देखिए इसमें क्वेश्चन है कि who is talking to whom. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि कौन किससे बातें कर रहा है। तो लिखेंगे कि child is talking with her sister, तो वो अपनी सिस्टर से बातें कर रहा है। तो why does the washerman bring the donkeys, तो वॉशरमैन डंकी को साथ क्यों लाता है?
तो लिखेंगे कि to carry away the dirty clothes, तो डर्टी क्लॉथ्स को ले जाने के लिए, कैरी करने के लिए। Who becomes the school masters, तो स्कूल मास्टर्स कौन बनता है? Child becomes the school master, तो चाइल्ड स्कूल मास्टर बनता है। उसके बाद है कि when does his sister keep quiet, तो कब उसकी जो सिस्टर है वो शांत रहती है? तो when he warn his sister. तो देखिए वो शांत रहती है तब जब वो अपनी सिस्टर को वार्न करता है, ठीक है। इसके बाद देखिए अब है language corner. Fill in the blanks with the words given in the brackets after adding L Y. अब यहाँ पे आपको एल वाई ऐड करके इसे पूरा करना है। जो ब्रैकेट में लिखा हुआ जो वर्ड्स है उसमें एल वाई ऐड करके इस सेंटेंस को पूरा करना है। देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, the old man crossed the road, तो यहाँ ब्रैकेट में है स्लो, इसमें एल वाई लगाएंगे तो स्लोली हो जाएगा, ठीक है। The old man crossed the road slowly. Do not speak loudly. इसके बाद है कि I solve the sums easily, he talk to me in a friendly manners. The soldiers fought in the war bravely. उसके बाद है कि Saumya talk to me very angrily. तो इसी तरह से सारे में एल वाई लगा के बना लेंगे। उसके बाद है fill in the blanks with and, but and और। तो यहाँ पे आपको एंड, बट और और लगा के आपको fill, fill in the blanks ये जो है इसे कंप्लीट करना है। Anu has a pen and a pencil. Nidhi is intelligent but rude. Do your work और गो अवे। देखिए उसके बाद है कि we will first go by a bus and then by a taxi. The sun rises in the east and sets in the west. I called Manu but he, uh, ignored me. ठीक है, तो इस तरह से इसे बना लेंगे। उसके बाद है explain to your younger brother या sister how to make a whale using paper. Look at the picture clues given on next page, write the steps to be followed. देखिए इसमें कहा जा रहा है कि एक्सप्लेन करना है अपने यंगर ब्रदर या सिस्टर को कि किस तरह से पेपर का यूज़ करके वेल बनाएं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्लू दिया हुआ है नेक्स्ट पेज पे, तो उसे आपको फॉलो करके आपको बनाना है, ये आपको लिखना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए है ना, ये वाला इसे देखिए, take a square paper and fold it by sides. तो इस तरह से पेपर लेंगे, स्क्वायर पेपर, और इसे साइड से फोल्ड करेंगे। सेकंड में है फोल्ड it from top.
इसके बाद fold it from middle, fold it from top sides and from the second end. इसके बाद देखिए your whale is ready, draw eyes and smile and your whale is ready. ठीक है, वेल इज़ रेडी। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। तो आप इस तरह से बढ़िया से बना लीजिएगा, इसे लिख लीजिएगा। और आपको कैसा लगा मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें, ताकि मेरे सारे वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और अगर आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.